This headline news brought to you by Memon Estate and Developer. Plot से घर की तामीर तक एक बाएतमाद इदारा। अस्सलामुअलैकुम, MEMON NEWS के साथ मैं हूं सालेहा ज़फ़र। नज़र डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। कसीरुल कौमी मश्क ब्राइट स्टार 2021 मोहम्मद नागिब मिलिट्री बेस मिस्र में मुनक्किद हुई, जिसमें 20 शरीक ममालिक बशमूल मिस्र, अमरीका, पाकिस्तान, सऊदी अरब, उर्दन, कबरस, इराक, बहरीन, सूडान, मराकेश, कीनिया, इटली, स्पेन, बरतानिया, यूनान, कुवैत, मुत्तहिदा अरब इमारात, मुत्तहिदा अरब इमारात, ट्यूनिस, नाइजीरिया, तंजानिया और फ्रांस। आर्मी, नेवी और पाक फ़िज़ाइया के दस्तों पर मुश्तमिल पाकिस्तान के दस्ते ने 2009 के बाद पहली बार हिस्सा लिया। मश्क की इख्तितामी तकरीब मोहम्मद नागिब मिलिट्री बेस में मुनक्किद हुई। मश्क की इख्तितामी तकरीब मोहम्मद नागिब मिलिट्री बेस में मुनक्किद हुई। मश्क की इख्तितामी तकरीब में engineer in chief lieutenant general Moazzam Ejaz ने शिरकत की। दो हफ्तों की तवील मश्क इलाकाई हाइब्रिड खतरात से निपटने की सलाहियत पर मरकूज थी। मुश्तरका फोर्स इंटर ऑपरेबिलिटी, जॉइंट फोर्स इंतज़ाम और समुद्री सिक्योरिटी ऑपरेशन को बढ़ाकर इलाकाई इस्तेहकाम को मजबूत किया। मिस्री वजीर दिफा और commander in chief general Mohammad Zaki और 20 ममालिक के फौजी हक्काम बशमूल यूएस सेंटकॉम ने मुश्तरका तरबियत के आखिरी मरहले का मुशाहिदा किया, जिसमें हवाई जहाज़ों, हेलीकॉप्टरों और टैंकों समेत मुख्तलिफ हथियारों की जिंदा आग शामिल थी। एक्सराइट ब्राइट स्टार उन्नीस सौ अस्सी से बाकायदगी से मुनक्किद की जा रही है। Engineer in chief lieutenant general Moazzam Ejaz ने मिस्री chief of the staff lieutenant general Mohammad Farid और एयर कमांडर मोहम्मद अब्बास हेलमी से भी मुलाकात की। वज़ीर तवानाई सिंध की ज़ेर सदारत थर फाउंडेशन का इजलास। इजलास में माहिर माशियात कैसर बंगाली की शिरकत। इजलास में कैसर बंगाली ने इस्लाम कोट तरक्याती सर्वे के बारे में तजावीज़ पेश की। इजलास में थर फाउंडेशन कैसर बंगाली की सरबराही में बेस लाइन सर्वे के आदाद शुमार की रोशनी जामे तरक्याती मनसूबा मुरत्तब करेगी। इलाके में सेहत, तालीम, पीने के साफ पानी, निकासी आब, रोजगार की फराहमी और दीगर तरक्याती स्कीमों के हवाले से तजावीज़ पेश करेगी। थर फाउंडेशन अगले दस हफ्तों में जामे तरक्याती प्लान वज़ीर तवानाई सिंध को पेश करेगी। इस्लाम कोट को अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्की के अहदाफ के तौर पर मॉडल तालुका बनाया जाएगा। पीपल्स पार्टी की हुकूमत थर के वसाइल को सबसे पहले थर के अवाम की फलाह बहबूद के लिए मुहैया करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। पाकिस्तान दुनिया में मैंग्रोव लगाने वाले मुल्कों की आलमी दर्जा बंदी में सिंध हुकूमत के महकमे जंगलात की शजरकारी मुहिम की वजह से जल्द चौथे नंबर की दर्जा बंदी हासिल कर लेगा। पाकिस्तान इस वक्त दर्जा बंदी में सातवें नंबर पर मौजूद है और अगले दो से तीन माह में दर्जा बंदी में मजीद बेहतरी मुतवक्के है। इन ख्यालात का इजहार सिंध के सूबाई वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने National Forum for Environment and Health के तहत मुनक्किदा अठारहवीं माहौलियाती कॉन्फ्रेंस और अवार्ड की तकरीब से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर सिंध के सूबाई वजीर माहौलियात Mohammad Ismail Rahu, Karachi chamber of commerce के सदर Shariq Vohra, National Forum for Environment and Health के सदर मोहम्मद नईम कुरैशी, सेक्रेटरी जनरल रुकैया नईम, नायब सदर engineer Nadeem Ashraf, joint secretary Khalid Iqbal, आबाद के पैटर्न मोहसिन शेखानी, अनीक अहमद, पीपीएम के साबिक chairman doctor Qaiser Waheed, CEO EMC Pakistan Nadeem Arif, Dua foundation के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर फयाज आलम, शमसुल हक मेमन और दीगर ने भी खिताब किया। इस मौके पर नासिर हुसैन शाह ने कहा कि सिंध फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बहुत तेजी से मैंग्रोव के जंगलात बनाए हैं और एक दिन में सबसे ज्यादा मैंग्रोव लगाने का रिकॉर्ड भी कायम किया है। उन्होंने कहा कि शहरी जंगल लगाने के मंसूबे पर भी क्लिफ्टन, लियारी एक्सप्रेस वे और शाह फैसल कॉलोनी में शुरू किया जा चुका है। उन्होंने कहा कि महकमे बल्दियात सिंध में माहौलियात की बेहतरी के लिए सेवरेज और सफाई सुथराई के निज़ाम की बेहतरी के लिए भी काम कर रहा है। इस मौके पर सूबाई वजीर माहौलियात इस्माइल राहो ने कहा कि सूबाई हुकूमत को माहौलियात की बेहतरी के लिए गैर सरकारी इदारों और निजी शोबे के साथ की भरपूर ज़रूरत है। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी का अमरीका का दौरा और चौबीसवीं इंटरनेशनल सी पावर सिम्पोजियम में शिरकत। सिम्पोजियम में अस्सी से जायद ममालिक के वफूद बशमूल मुख्तलिफ ममालिक की बहरी अफवाज और कोस्ट गार्ड के सरबराहान की शिरकत। सिम्पोजियम में मुश्तरका मैरीटाइम चैलेंजेस और बैनुल अक़वामी सतह पर मैरीटाइम सिक्योरिटी में तआवुन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। सरबराह पाक बहरिया की अमरीका के secretary of navy Carlos Del Toro और अमरीकी बहरिया के दीगर आला हुक्काम से अहम मुलाकातें। नेवल चीफ ने Argentina, France, Germany, Ghana, Japan, Sri Lanka और तुर्की के बहरी अफवाज के सरबराहान से भी अलग अलग खुसूसी मुलाकातें की। मुलाकातों के दौरान बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफा बहरी तआवुन पर तबादला ख्याल किया गया। कबल अज़ीं सरबराह पाक बहरिया ने U S surface warfare school का भी दौरा किया, जहां उन्हें आलमी सतह पर मैरीटाइम डोमेन में उभरते हुए खतरात से निपटने के लिए अमरीकी बहरी अफवाज के किरदार पर ब्रीफिंग दी गई। नेवल चीफ के इस दौरे से सिम्पोजियम में शरीक दीगर ममालिक की बहरी अफवाज के साथ इलाकाई और आलमी सतह पर समंदरी तहफ़्फ़ुज़ के लिए दो तरफा तआवुन को मज़ीद फ़रोग़ मिलेगा।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।